दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एंड्रॉयड एप्लीकेशन के themes के बारे में, जहाँ पे आप लोगों ने बहुत सारे एप्लीकेशन में देखा होगा कि वहाँ पे लाइट थीम, डार्क थीम या फिर सिस्टम डिफ़ॉल्ट थीम या फिर और भी बहुत सारे कलर थीम चूज़ करने का भी ऑप्शन होता है, जैसे कि मैनुअली भी चूज़ कर सकते हैं आप, या फिर बहुत सारे एप्लीकेशन में तो ऑटोमेटिकली डार्क थीम एनेबल हो जाता है। आज के टाइम पे डार्क थीम या फिर नाइट मोड जिसे आप कहते हैं वो बहुत ही कॉमन सा हो गया, सब लोग इस्तेमाल करते हैं। तो आपके एप्लीकेशन में भी ये वाला फीचर ज़रूर से होना चाहिए। तो आज के वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार, टेन के सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं, बहुत जल्द Subscribe कर दो, टेन के बना दो, गिव अवे ला दूँगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज के वीडियो में हम जो भी करने वाले हैं ये सब करने वाले हैं Kodular की एप्लीकेशन में, और इसके लिए आपको एक एक्सटेंशन चाहिए। सारा कुछ मैं आपको दे दूंगा, करके बता दूंगा और चला के भी दिखा दूंगा। तो Kodular में जाना है, क्रिएट ऐप्स, ये खुल गया मेरा पैनल। यहाँ पे मैंने पहले तो एक टेस्ट ए एफ एल बना रखा है, बहुत ही डमी सा। इसको पहले रन करके देखते हैं, फिर देखेंगे इसका ब्लॉक्स। ये हो गया वो बड़ा एप्लीकेशन, आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल सा रखा गया है। और इसमें देख सकते हैं आप ऐप थीम बोल के कुछ है, एंड यहाँ पे लाइट थीम, ड्रॉप डाउन है, light theme, dark theme and system theme का। आप कोई भी कलर थीम यहाँ पे डाल सकते हैं, मैं आपको दिखा दूंगा वो ब्लॉक सेक्शन में। तो सबसे पहले तो ये लाइट थीम लाइट ही है हमारा, और जैसे हम डार्क थीम चूज़ कर सकते हो, देख सकते हैं हमारा बैकग्राउंड डार्क हो गया। आप ये सारा कुछ पे अप्लाई कर सकते हैं, लेवल वगैरह सब कुछ पे अप्लाई कर सकते हैं। मैंने फ़िलहाल यहाँ पे सिर्फ बैकग्राउंड पे अप्लाई किया हुआ है, और जो आखिर का ऑप्शन है वो है सिस्टम थीम। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हैं हमारा अभी जो थीम है वो system theme dark theme enable नहीं है, इसलिए सिस्टम थीम भी हमारा वाइट हो गया। अगर हम इस पे से ऑटोमेटिक हो जाता है, इसमें से अगर मैं dark mode एनेबल करता हूँ तो आप देख सकते हैं डार्क थीम अप्लाई हो गया। और यहाँ पे से सिस्टम थीम अगर मैं चूज़ करता हूँ तो अभी ये आ, अपने आप डार्क थीम पे चला जाएगा। और अभी अगर मैं डार्क थीम को यहाँ पे से ऑफ़ करता हूँ, देख सकते हैं डार्क थीम मैंने ऑफ़ की है, और ये देख सकते हैं ऑटोमेटिक ये लाइट थीम पे सेट हो गया। तो ये सब काम ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो अभी चलिए देखते हैं ब्लॉक्स वगैरह। तो ब्लॉक्स वगैरह बहुत सिंपल रखा है मैंने आप लोगों को समझाने के लिए। अभी मैं सारा कुछ डिलीट करके फिर से बना के भी दिखा दूंगा, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, ऐसा कुछ है डिज़ाइन पे, एंड ब्लॉक्स सेक्शन पे बस आ, इतना ही रखा गया है। अभी मैं सारा ब्लॉक्स जो है डिलीट कर देता हूँ, मैं आपको फिर से बना के दिखा दूंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देख सकते हैं मैंने सारा कुछ ब्लॉक्स ऐप से डिलीट कर दिया है। तो चलिए करते हैं न्यू से आप लोगों के साथ। तो डिज़ाइनर सेक्शन में तो कुछ ज़्यादा नहीं है, आप लोगों को बता दो क्या क्या है। एक कार्ड व्यू है, इसके अंदर एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट है, और इसके अंदर एक टेक्स्ट लिया है मैंने, और तीसरा लिया है मैंने एक स्पिनर जिसमें कि ड्रॉप डाउन है, light theme, dark theme and system theme का। और कुछ भी नहीं किया है, बस सारा कुछ डिफ़ॉल्ट सा ही है। और यहाँ पे मैंने लिया है एक नाइट मोड का एक्सटेंशन, ये आपको कहाँ पे मिल जाएगा, ये देखिए मैंने पहले से नहीं होता, ये ये मैंने इंपुट किया हुआ है।
देख सकते हैं ये रहा एक्सटेंशन में, इसका डाउनलोड लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, या फिर आप डायरेक्ट मेरे ब्लॉग पे भी जा सकते हैं, उसमें से लास्ट वाला ब्लॉग अभी तो यही है। देख सकते हैं आप जैसे भी इस पे जाएंगे आपको सिंपली यहाँ पे से मिल जाएगा नाइट मोड ए आई एक्स जो कि एक्सटेंशन है, ए आई आई मिल जाएगा and test application A P K बोल के भी आपको यहाँ पे से मिल जाएगा। तो आपको मैं इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप वापस से जाकर डाउनलोड करके इसे इंपोर्ट कर सकते हैं। तो अभी चलिए ब्लॉक्स का काम शुरू करते हैं। तो ब्लॉक्स में सबसे पहले तो आपने जो भी स्पिनर लगाया है, स्पिनर या फिर आप रेडियो बटन से भी कर सकते हैं, कुछ भी जिससे आप चाहो। इसमें आपको if then का कंडीशन लगा देना है, जैसे कि हम यहाँ पे अभी तीन कंडीशन और चार कंडीशन ले लेते हैं। वैसे तो हमें तीन ही चाहिए बस, लेकिन मैं आपको एक और एक्स्ट्रा बोनस टिप देने वाला हूँ। तो सब में चलिए अभी लॉजिक लगा देते हैं, गॉट सिलेक्शन ऐसा, और इसको सब में कॉपी करते हैं। तो कॉपी करने के बाद हमको यहाँ पे अभी थीम का नाम देना है, जो भी सिलेक्शन हमने रखा था। तो सबसे पहले वाला तो होगा हमारा लाइट थीम, दूसरा हो गया डार्क थीम। आपको सेम टू सेम जो नाम आपने स्पिनर पे डाला है वही नाम यहाँ पे डालना है। और तीसरा हो गया हमारा सिस्टम थीम। और चौथा जो हमने बोनस थीम रखा है वो आप अपने हिसाब से कुछ भी रख सकते हैं, जैसे कि आ, मैंने अभी फ़िलहाल यहाँ पे से कर देता हूँ, पिंक थीम कर देता हूँ। आप कुछ भी या फिर यहाँ पे से अनलिमिटेड कंडीशन लगा के अनलिमिटेड कर सकते हैं। तो ये जो चौथा हमने ऐड किया इसके लिए हमको स्पिनर पे भी ऐड करना होगा। देख सकते हैं light theme, dark theme, system theme and एक और कॉमा दे के ऐड कर देते हैं हम। ये हो गया हमारा पिंक थीम। हाँ डन, बस इतना ही करना है। उसके बाद ब्लॉक्स पे फिर से जाते हैं और यहाँ पे से मैंने बताना भूल गया कि आपको एक क्लॉक का कंपोनेंट भी चाहिए और इसका ऑलवेज फायर्स को ऑफ कर दीजिए एंड टाइमर इंटरवल को हंड्रेड कर दीजिए। वन थाउजेंड होता है बाय डिफ़ॉल्ट, हंड्रेड कर दीजिए इसे। चलते हैं ब्लॉक्स पे। तो अभी आप देख सकते हैं, एक काम करते हैं हम सिस्टम थीम को लास्ट में लेते हैं पिंक के ऊपर, ठीक है। अभी हम बस आपको बैकग्राउंड में ही अप्लाई करके दिखाएंगे, आप पूरे एप्लीकेशन में अप्लाई कर सकते हैं। इसको टाइनी डीबी पे भी स्टोर करके रख सकते हैं आपका कलर। तो स्क्रीन वन का बैकग्राउंड कलर हमें चाहिए।
आ, ये हो गया हमारा background colour. In the case of light theme हम कलर ले लेते हैं, यहाँ पे से लाइट ग्रे हम दे देते हैं। अगर हमारा लाइट थीम चूज़ होगा तो यहाँ पे से लाइट ग्रे अप्लाई हो जाएगा। इसी को भी करते हैं डुप्लीकेट। और अगर हमारा डार्क थीम चूज़ करता है कोई यूज़र तो सबसे डार्क ग्रे हो जाएगा। आप अपने सबसे कुछ भी रख सकते हैं, मैं लाइट एंड डार्क ग्रे रख रहा हूँ। और पिंक थीम का तो आपको पता ही है, या फिर जो भी कलर आप ऐड करेंगे। इसके लिए मैं अभी पिंक डाल देता हूँ। पिंक नहीं है क्या इसमें? ये मैंने दे दिया पिंक से है कुछ रेड जो भी आप बोलो पिंक थीम के लिए। और सिस्टम थीम यहाँ पे से आपको ट्रिक लगाना है ताकि ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा कि सिस्टम पे कौन सा थीम अभी अप्लाइड है। तो इसके लिए इसमें आपको फिर से एक कंडीशन लगाना है इफ़ देन का, ठीक है। इफ़ देन में आपको लगाना है एक और लॉजिक। और अभी काम है हमारा एक्सटेंशन का। इसके अंदर देख सकते हैं दो ही ब्लॉक है। पहला ब्लॉक आपको लेना है इस night mode activated equals to true, मतलब अगर ये एक्टिवेटेड इक्वल्स टू ट्रू है, अगर ये पैसे ट्रू हो जाता है तो मतलब हमारा जो डार्क थीम है वो अप्लाई हो जाएगा। और यहाँ पे से हम एल्स का कंडीशन लगा देंगे, आ, मतलब अगर डार्क थीम अप्लाई नहीं है, ट्रू नहीं है, तो हमारा लाइट थीम अपने आप अप्लाई हो जाए अगर सिस्टम थीम पे सिलेक्टेड होता है तो। सबसे पहले तो हम कलर ले लेते हैं जो हमने डार्क थीम पे यूज़ किया था, ये डार्क ब्लू, डार्क ग्रे वाला सॉरी, और ये हो गया हमारा लाइट ग्रे वाला। अगर हमारा डार्क थीम नहीं होगा तो। और अगर आप इसी काम को ऑटोमेटिक करना चाहते हैं, अभी तो ड्रॉप डाउन से ऑटोमेटिक करना चाहते हैं तो आपको क्लॉक जो हमने लिया था उसे लेना है और क्लॉक में सिंपली आपको ये इफ़ देन वाला कंडीशन लगा देना है। देख सकते हैं आप, अगर मतलब dark mode एनेबल्ड हुआ तो डार्क हो जाएगा और नहीं हुआ तो लाइट ग्रे हो जाएगा। और जैसे ही हम सिस्टम थीम को करते हैं तो यहाँ पे मतलब आ, ये क्लॉक जो है अपने आप सौ मिली सेकेंड बाद बाद चेक करता रहेगा, ट्रू हो जाएगा, सौ मिली सेकेंड बाद बाद चेक करता रहेगा। देख सकते हैं हमने सौ एंटर किया था। तो आज के सिंपल वीडियो में बस इतने ही बताना था। आपको नीचे ब्लॉग का लिंक मिल जाएगा जहाँ पे आपको सारे download links and short description वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। आप ऐसे अभी तो एंड्रॉयड एपीके बंडल का भी ऑप्शन आ चुका है जिससे आप प्ले स्टोर में बहुत ही आसानी से अपनी एप्लीकेशन को पब्लिश कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। होप दैट कि हाँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, हमारा ब्लॉग भी visit कीजिए। तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।